दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है देखे ये है ब्रह्म रसायन और ब्रह्म रसायन एक रसायन औशिदी है जिसके इस्तिमाल से सारिरिक और मानसिक कमजोरी दूर होती है ये नवयवन लाने, दिमागी तागत बढ़ाने, यादास्त तेज करने, दिल और दिमागी रक्षा करने, तागत और इस्टैमिना बढ़ाने, सरीर में चुस्ती फुर्ती लाने, असमे बालों को सफेद होने से बचाने और लंबे समय तक जमा बनाय रखने का काम करता है तो फिर आईए जानते हैं ब्रह्म रसायन की फाइदे और इस्तमाल करने की विधी, लेकिन उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा, देखे ब्रह्म रसायन और भी बहुत सारी कंपनी बनाती है, आप चाहें तो किसी और कंपनी का भी ले सकते हैं, जो भी आपको सही लगे मैं इधर आपसे डाबर के ब्रह्म रसायन के बारे में बात कर रहा हूँ, अगर बात करें इसके प्राइस की, तो इसका प्राइस 175 रुपे है, जो आपको 200 ग्राम के प्लास्टिक की पैकिंग में मिलता है, और इसे आप किसी भी आईरवेदिक मेडिकल स्टोर से, या फिर म ब्रेन के लिए काफी अच्छा है, ये आपकी यादास्त सकती यानि मेमोरी पावर को बढ़ाता है, ये एक बहतरीन एंटी ऑक्सिडन का काम करता है, जिससे आप काफी लंबे समय तक जवान दिखते रहते हैं, ये आपके दिल, दिमाग और ब्रेन को बहुत ही तागतवर बनाने का काम करता है, इसका असर जो होता है, वो पूरी बोडी पर होता है, ये आपकी सरीर को सकती साली और आपकी स्टैमिना को भी बूश्ट करता है, इसके अलावा ये आपके नर्वस सिस्टम को बहतर करता है, नसों में तागत देने का काम करता है, इसके अलावा अगर आपके सरीर में एक थकांसी बने रहती है, आप कोई भी काम नहीं करते हैं, फिर भी आपका सरीर जो है वो थका थका सा रहता है या फिर आप जैसे ही कोई काम करते हैं, तो आप जल्दी ही थक जाते हैं, इसके अलावा और lungs को भी मजबूत बनाता है इसके अलावा ये आपके digestion system को भी मजबूत करने का काम करता है जिसे आप जो भी खाते हैं उसका पाचन जो है वो सही से होता है और आप काफी स्वस्त रहते हैं इसके अलावा ये आपके immunity system को भी मजबूत करता है जो लोग अक्सर बदलती मौसम की कारण बार-बार बिमार से पढ़ते रहते हैं सरदी खासी जुखाम इस टैप की समझ्चाएं उन्हें बार-बार होती रहती हैं जिसका मुख्य कारण इम्यून सिस्टम का कमजोर होना है तो यह आपके इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करता है जिससे आप बार-बार बिमार नहीं पढ़ते और आपका सरीर जो है वो काफी स्वस्त बने रहता है इसके अलावा ब्रेन से रिलेटिव जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं जैसे कंसेंट्रेशन की कमी या दस्त की कमी मासिक ठकान, चिंता, डिप्रेशन, तनाव, सरदर्द, नीद ना आना और माइग्रेन जैसी प्रॉब्लम्स में भी ये बहुत अच्छा काम करता है इसके अलावा समय से पहले बालों का जढ़ना, बालों का सफेध होना, इन सारी प्रॉब्लम्स में भी ये काफी फाइदेमंद है दोस्तों देखिए, जैसे सरीर को तंदुरस्त रखने के लिए, थोड़ा चूस्त दुरस्त रखने के लिए हम चवन प्रास खाते हैं ठीक वैसे ही दिमाग की हेल्थ को ठीक रखने के लिए चवन प्रास आता है, उसको हम ब्रह्म रसायन कहते हैं, यानि आप इसे ब्रेन का टॉनिक भी कह सकते हैं तो देखा आपने ब्रह्म रसायन के कितने सारे फायदे हैं, तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके डोस के बारे में यानि आपको इसे कैसे लेना होता है, तो इसे आपको एक चमच सुबह खाली पेट लेना होता है, दिन में आपको केवल एक ही बार इसे लेना होता है, चीज प्रकार दे सकते हैं और अगर कोई बच्चा 5 साल से कम उम्र का है तो उसे देने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सला ले लें इसके अलावा जो महिलाएं प्रेगनेंट हैं वे इसे ना लें क्योंकि प्रेगनेंसी के दोरान अननेसेसरी कोई भी मेडिशन लेना है वो सही नहीं होता या फिर अधिक जानकारी के लिए वे डॉक्टर से भी सला ले सकती हैं दोस्तो अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो वैसे तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता लेकिन जो डायविटीज वाले पेसेंट हैं वे इसे ना ल क्योंकि ये आपको थोड़ा मीठा टाइप का लगेगा या फिर आप अधिक जानकारी के लिए डॉक्टर से भी सला ले सकते हैं अब आप पूछेंगे कि इसे आपको कब तक लेना चाहिए तो देखिए डिपेंड करता है कि आपको इसे क्यों लेना है क्या बिमारी है तो फिर इसको दुबारा से लेने लगिए कुछ इस प्रगार भी आप इसे ले सकते हैं दोस्तो जाते जाते इतना जरूर कहना चाहूंगा आपसे कि अपने खाने पर विशेज जान दीजिए हेल्दी डैट लीजिए टाइम पर खाईए और टाइम पर सोईए सुबह एक्सेसा अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सस्क्राइब भी जरूर कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे माइनी मी जितेश एन थैंक यू सो मच पर वाचिंग